हम इसे कहते हैं धर्ती माता, हम इसे कहते हैं भारत माता, इस देश में देवियों का नाम पहले लिया जाता है, हमारे यहां योधा रानियों का जन्म हुआ है, अब कैसे इसको बरबाद करना है, तो इसके मेन सुत्रधार है, पहला बॉलीवूड, दूसरा टीवी सीरियर और तीसरा OTT platform मैं थोड़ा सा इसमें आपको detailing में जाऊंगी कि 25 वर्ष तक की बच्चियों को युवा बच्चियों को बिगाडने का काम जो है वो Bollywood वाला करेगा कि वो फिल्में ऐसी बनाएगा कि जिसमें जो लड़की होगी वो हिंदू की होगी लड़का जो होगा वो मुसल्मान होगा और फिर ये लोग ये दिखाते हैं कि हिंदू की लड़की केदारनात की यात्रा करती और यात्रा करते करते खचट टक्टू चलाने वाले से वो प्यार में पर जाती और उसके साथ भाग जाती है ये लोग ये दिखाते हैं अब हमारी जो बच्चिया जो च और पिच्चर देखते हैं और पिच्चर देखकर तालिया भी बजाते हैं उसको करोडों का बिजनस भी करके दिते हैं यह तो हुए 25 वर्ष की क्योंकि एक फिल्म आई थी अतरंगीरे जिसमें सारा अली खान का क्योंकि वो लेटिस्ट क्रश है अभी जो यूवा बच्चिया है उनका तो सारा अली खान का एक डायलोग था ट्रेन में जा रहे थे और जाते जाते एक चर्चा होती है उसको हीरो मिलता है ट्रेन में और दोनों अपनी लव स्टोरी बताते हैं और वो जो लड़का है वो लड़की पूछती है सारा अली खान उसको कि तुमारी लव स्ट लव स्टोरी है कि मैं ठाकुर की लड़की और वो कतई मिया भाई और यह है असली लव स्टोरी देट वास दायलोग इन देट फिल्म अब हमारी बच्ची छोटी सी उम्र है 13-14 साल की बच्ची वंडरेबल माइंड होता है प्यार का खुमार होता है उस वक्त जुनून होता है बॉडी में हॉर्मनल चेंज आता है उसको भी लव स्टोरी अपनी बनानी होती है पर क्यूंकि सारा अली खान ने कहा है कि लव स्टोरी वह है कि मिया भाई से तुम प्यार करोंगे तो वह लवस्टो हमारी लड़की यह देखती है कि अपने तो शारूप से लव स्टोरी च माग में यह कि अगर प्यार करना है तो मुसलमान से करो में इतिहास में छप जाओंगी मेरी तो लव स्टोरी बन जाएगी फिर वो अलग बात है वो पैतिस टुकडो में आती है तीसरा दूसरी दूसरी बात यह कि 25 साल की लड़कियों को यह बिगाड रहे हैं 25 से 35 साल की श हमारे ड्रेस अप में अच्छी सी सारी बड़ा बड़ा मंगल सुत्र बड़ा सिंदूर बड़ी बिंदी पीछे अंबे मा का बहुत बड़ा स्टैची होगा देखना उसके सारे सीरियल में यह इंडिकेट होता है कि हिंदू धर्म को बरबाद कर दो कि कोई भी देश को बिलाओ और बेटियों के दिमाग को खराब कर दो क्युकि हम परिवार व्यवस्था में समझते हैं तो जो बेटी हमारी आज हमारे घर की बेटी वो किसी के घर की बहु बनेगी और वो दो परिवारों को जोडती है तो उन परिवारों को बरबात करने का शड़ी आंतर चल तो होता क्या है दिखाएंगे क्या सीरियल में प्यार एक से करेगी शादी दूसरे से करेगी फिर जीवन में कोई तीसरा आएगा दूसरा मर जाएगा फिर चौथा पसंद आएगा फिर दूसरा जो मर गया वो जिंदा हो जाएगा फिर कन्फिस हो जाएगी चौथे के साथ ज करते हम दूसरे से शादी करते हैं फिर हमें पासंद आता है फिर हमारा मर जाता है पती फिर उमें चौथा लगता अरो Flight अनजया पती वह सदॉनली जिन्दा हो जाता है फिर हम कंफिद रोढ़ किसके साथ जाता है क्या हमारी वैलि यह यह से हम देखते हैं और हम तालिया बजातों हमारी बेटियों को भी यई TV सेरियल दिखातों इन सारी TV सेरियल बे एक ही चीज कॉमन क्या है जो सास है वो एक नंबर की नालायक जो ननंध है वो एक नंबर की नालायक और ये दोनों बहु के खिलाफ प्लानिंग करेगी तो अब जो वंडरेबल बेटी अपनी मा के साथ वो टीवी सिरियल देख रही है उसका दिमाग कैसे खराब होता है उसको पहले से ही जैसे अनकॉंशियस माइन में चीजे कैसे काम करती है उसको दिमाग में पहली बैठ जाएगा कि मेरी सास भी मुझे ऐसी ही मिलेगी क्यों हमारे हिंदू परिवा टूट रहे क्यों आजकल हमारी बेटियों को जॉइन फैमिली में रहना पसंद नहीं आता है उसे शादी के उठेगी हमें तेरी घर में एंट्री नहीं देंगे यह में बच्पन में सिखा दिया गया था इसलिए आज भी हम जॉइंट फैमिली में रहते हम ससुराल में रहते भारतिय सांस्कृतिक व्यवस्था परिवारिक व्यवस्था को ने बनाए रखा है फिर एकता कपूर गया में दिखाए अब हमारी बेटी जो वहां जाती उसको लगता है मेरी नणन नालाएक मेरी सास नालाएक इसलिए आप देखो सास बहूं में निपती नहीं पहले कैसे निपती थी पहले कैसे रहते थे और तीसरा जो मैंने का ओटी थी 35 से 45 वर्ष तक की महिला जो की वरकिंग विमेनिये जो जौब करती है उस महिला को कैसे दिमाग खराब करना है? फेमिनिजम के नाम के नाम के पार ज़िए तो आपको आपको फैमिनिस्ट काहो क्या यह फैमिनिजम है यह फिल्म क्यों नहीं बनाते हैं नएका देभी पर दूर्गा रानी कमला वती पर राहनी चिन्दमा और հानी अपस पलाइं पर छो första एक इसे फिर्म क्यों बनाते है यह बनाए रानी नाइका देवी पर फिल्म के जिसने मौमत गौरी को नपुंसक बनाकर गुज्रात से मार के बगाया था वो 13 साल तक वापस भारत में नहीं आया था यह इसलिए नहीं बनाएंगे क्योंकि बारत की बेटी को करीना खान बनाकर उस